हलो स्टुडेंट्स कैसे आप सभी बहुत ही लंबे टाइम से आप लोगों को इंतिजार था मोस्ट वांटेट सिरीज 2.0 का और लीजिए आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं इस सिरीज को मैं डॉक्टर पूजाव्यास इस लंबे सफर में आपके साथ रहूंगी और बाइलोजी पूरी हम कंप्लीट करेंगे चलिए हम स्टार्ट करते हैं ताकि हमारे नीट 2020 का सफर जो है बहुत ही जादा असान हो जाए और इंट्रस्टिंग भी हो जाए ठीक है चलिए, स्टार्ट करते है हम लोग जो topic ले रहे है सबसे पहले वो ले रहे है living word, ठीक है, living word इसलिए ले रहे है, सबसे basic, important topic है और biology जो है वो science of life है, हम life के बार में study कर रहे है, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए life क्या है, right हमेंने क्या किया है, यह पूरे chapter को फोर सक्षिन में डिवाइड कर दिया और इसी तरीके से हम सक्षिन वाइज इसको पढ़ेंगे इस chapter का वेटिज जो रहता है आपके नीट के एक्जाम में, वो रहता है one or two questions, इतना ही question इसमें से पूछे जाते हैं, ठीक है बहुत simple chapter है, आप लोगों को normally इसके बारे में बहुत सारे students को पता है, बट फिर भी हम लोग उसको और interesting way में पढ़ते हैं, चलिए what is living, diversity in living word, taxonomic category and taxonomic age, यह वो four categories हैं जिन में आप इस chapter को पूरा cover करेंगे, अब start करते हैं from the question what is living, living हम किसको बोलते हैं, तो living, जैसे ही word हम लोग use करते हैं, वैसे हमारे mind में picture create होने लग जाती है, हमारी खुद की और वो सारे moving objects, जो respiration कर रहे हैं, reproduction कर रहे हैं, locomotion कर रहे हैं, तो वो सारे objects की बारे में हमारे दिमाग में एक picture clear हो जाती है, तो हम भी living organism हम उसे बोलेंगे, जिन में ये सारे unique features present होते हैं, यानि कि जो growth शो करेगा, जो reproduction शो करेगा, जो consciousness शो करेगा, जो metabolism शो करेगा, और जिसमे cellular organization प्रेजेंट होगा, उसे हम बोलेंगे living, growth का मतलब क्या है, ये आपके NCIT की line है, आपको ध्यान अखना इस चीज को increase in body mass or increase in number, इसी को हम growth बोलते हैं, आपके exam में भी, आप लोग जैसे score करते हैं, first exam में आपने five number score किये, second में six and third में seven, तो ये आपकी growth है, तो जैसे जैसे number में increase हुआ, वैसे ही growth जो है, हम ये सकते हैं, कोई material है, वो इकठा हो रहा है, चाहे आपने blocks नहीं हैं, और आपने 10 blocks को एक, दो, तीन, चारह से धीरे-धीरे करके इकठा करने शुरू किये, तो वो धीरे-धीरे क्या है, gradually, blocks की इकठा होने की भी, क्या है, growth है, growth का meaning यही होता है, चाहे वो अगर हम describe करें living organism में, या फिर non-living organism में, बट हम कह रहे हैं, कि living organism growth show करते हैं, चीक है, reproduction, अपनी ही जैसी progeny का development, बिल्कुल, living organism show करेंगे, metabolism, यानि कि, जितनी भी chemical reactions, जितनी भी chemical reaction हो रही है, किसी भी organism के अंदर, उन सभी chemical reactions को metabolism बोल रहे हैं, catabolism plus anabolism, catabolism means breakdown of molecules and anabolism, अगर वो molecules बनते हैं, बड़े, चोटे molecules से, बड़े molecules का बनना, cellular organization यानि कि, जितने भी हम organism हैं, वो सभी cell से बने हैं, या फिर cell की group से बने हैं, तो जैसे कोई एक cell है, जब उसमें group बनाया, तो tissue बने, tissues का कई group बने बने हैं, उनके बीच में interaction हुआ, और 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 अदर ऐसे ही कई तरह के system प्रजेंट होते हैं, तो बेसिकली हम बोलते हैं, cellular organization प्रजेंट होता है, consciousness, response towards external stimuli, कोई भी बाहर से मिलने वाले stimuli के प्रती, response अगर मैंने आपको थपड मारा तो आप फटक से क्या करेंगे, या तो गुस्सा करेंगे या फिर मुझे भी मार देंगे, तो वो क्या है आपका response है, तो consciousness जो है, वो शो करना जो है, that is also present in living organism, ठीक है, चलो, इतना आप लोगों को मालूम है, बट, हम यहाँ पर बात करेंगे किसकी defining feature के बारे में, कि defining feature हम किसको बोल रहे हैं, defining feature वो features होते हैं, जिनके लिए कोई exception प्रेजेंट नहीं होता, for the example, दो चीजों में जब हम comparison करते हैं, तो हम किसी character को क्या करेंगे, उसका particular defining feature तभी बोल पाएंगे, जिसके साथ उसको compare कर रहे हैं, उसका उसमें वो चीज present ना हो, जैसे कि हमने living and non-living के बीच में comparison लेके चल रहे हैं, हमने बोला कि growth जो है वो living में present है, तो वो non-living में नहीं होनी चाहिए, तभी उसको defining feature बोला जाएगा, अगर उसके लिए exception है, यानि कि non-living में वो present है, या फिर living का ही कोई ऐसा organism में जिसमें वो absent है, तो ऐसी condition में हम उसको क्या बोलेंगे, वो with exception है, तो उसको हम defining feature में count नहीं करते हैं, तो यह जितने भी characteristics है, इन सब में defining feature कौन-कौन से है, भई, तो इन सब में defining feature में आ जाते हैं, Metabolism, Cellular Organization and Consciousness, यह जो है defining feature है, क्योंकि कोई भी exception नहीं है, आप लोग जानते हैं, जैसे growth दोनों ही शो करते हैं, living objects, living organism में भी शो करेंगे, जैसे कि sand dunes है, जैसे ही क्या होगा, accumulation होगा material का बाहर, बाहर से तो वो अपना size increase करेंगे, तो वो क्या हुआ, उनका size जो increase हो रहा है, that is growth, तो वो growth शो कर रहे हैं, बट यही चीज़ अगर हम हमारे अंदर बात करेंगे, तो हम भी क्या कर रहे हैं, internal growth शो कर रहे हैं, cell division होता है, number of cell increase होता है, and हमारे अंदर भी growth and development हो रहा है, तो चुकि यह दोनों में present है, तो यहां बोल सकते हैं, कि बिल्कुल exception है, बट एक बात याद रखिए, कि जो intrinsic growth होती है, intrinsic growth का मतलब यह होगा, कि हमारी जो internal growth है, हम अंदर से क्या कर रहे हैं, growth शो कर रहे हैं, जबकि sand dunes अगरे, non living objects बाहर से material का accumulation हो रहा है, उससे वो growth शो कर रहे है, तो इस वज़े से हम यह बोलते हैं, अगर internal growth के बारे में बोल आ जाए, तो that is present in living organism only, के वाल में ही present होती है, यह फिर क्या होगा, defining feature में count होगा, उनमें भी reproduction नहीं हो रहा, वो भी babies develop नहीं कर पाते हैं, बट still वो living तो है, इस वज़े से हमने reproduction को क्या बोला है, हमने उसको defining feature में count नहीं किया, बट still all these characteristics are shown by living objects, तो हम इनको characteristic feature बोल रहे हैं, पर defining feature नहीं बोल रहे हैं, सिरब इनी तीनों पो बोलेंगे, और क्यों बोल रहे हैं और आगे discuss करेंगे, चलिए, आगे बढ़ते हैं, कुछ NCRT की lines हैं हमारे पास में, जिन में से question as it is पूछे जाते हैं और हमें वो line समझ में नहीं आते हैं, हम confused हो जाते हैं, जरा उनको फड़ावट से समझ लेते हैं, जैसे कि growth, देखे growth जो है, उससे related आपको बोला गया है, growth and reproduction जो है, दोनों ही mutually exclusive event है, किसमें higher animals and plants के अंदे, बिल्कुल, कैसे हूँ है, देखे higher plants and animals जो है, वो क्या करते हैं, cell division करते हैं, ठीक है, cell division करने से क्या होता है, number of cells जो है, वो increase होती है, और जैसे ही number of cells increase होती है, then वो show करते हैं, क्या growth, and उनमें क्या होता है, development होता है, right, but, जब रिप्रोड़क्शन कर रहे होते हैं, तो उस time पे cell division की वजए से क्या होते हैं, gametes form होते हैं, और यह gametes पिर क्या करते हैं, fertilization करते हैं, and fertilization के बाद में zygote बनता है, और यह zygote जो है, यह क्या होता है, डबलप होता है, into new progeny, तो ऐसी condition में आप देखे, कि cell division, जो है, वो क्या हो रहा है, वो यहां पर एक event है, reproduction के बीच में, right, but यहां पर cell division की through number of cell increase हो रही है, और वो growth हो कर रहे हैं, तो यह दोनों ही क्या है, अलग-अलग चीजे हैं, इसलिए हायर plants and animals में growth and reproduction को, क्या बोला जाता है, exclusive event बोला जाता है, mutually exclusive, दोनों ही different-different, क्या है, phenomena है, जो इन में present होते हैं, चलिए, इसके बाद में अगर हम बात करते हैं, करहें तो इसके बाद में बात करेंगे रिप्रोड़क्षिन के लिए, तो इसके बात करेंगे रिप्रोड़क्षिन के लिए भी क्या है, आपके NCIT में में है, clear cut, कि यहां बोल रहे है, unicellular organ is a like algae, amoeba and bacterias bhe, reproduction and growth जो है, बो synonyms है, यहां पर क्या है युनिसेलुलर की बात करेंगे यहां पर इसका मीनिक एक ही है k्यूंकि for the example amoeba cell है इस सेल ने क्या किया division किया एंडिविजिन से 2 amoeba cell जो है बन गई है अब ये देखिए ये cell division ही क्या कर रहा है number of cell increase कर रहा है it means यह क्या हूई growth हुई number जो है इसलिए हमने क् तो यहां बहुत है नियुकर दिलिजिन के वजय से दो प्रोजयन ही अमिबा बने है। तो यहां बहुत है रिप्रोड़क्षिन भी हो रहा है। तो इसका मतलब उनि-cellular organism प्रोकेरियोट्स के अंदर किया गंडिशन है। reproduction and growth जो है उनका मतलब एक ही है इसलिए हमने उनको synonym बोला है clear? यह आपकी NCRT में मैंचिन है clear cut आपको समझना होगा चलिए, now the next, metabolism से related Metabolism को हम बोले, defining feature क्योंकि सैल के अंदर क्या है, chemical reactions हो हो रही है glucose का breakdown होता है, जिसे energy release होती हम utilize करते है प्लांट्स के अंदर फोटो सिंथिस के ताइप गुलकोस बनता है उसका भी क्या होता है उसको भी हम consume करते है और यूटिलाइस करते है और फिर हम उसका breakdown करते है, energy release होती हम उसका use करते है तो गुलकोस का बनना, गुलकोस का तूटना, यह सब क्या है? मेटाबॉलिस्म ही है, लाज मोलिक्यूल बनते है और टूटते है ठीक है? तो मेटाबॉलिस्म जो है वो सेल के अंदर होता है बट देखें, NCRT के अंदर लाइन मेंशन है, वहां पर बोला गया कि जो केमिकल रियक्शन है पर आते हैं, उनको सेल फ्री एंवायमेंट में करवा सकते हैं बिल्कुल, टेस्ट टूब के आंदर हम परफॉर्म करवा सकते हैं उनको टेस्ट ट्यूब में परफॉर्म करवाने के बावजूद भी हम क्या बोल रहे हैं? यहां पर कि यह जो condition है हम इसको ना तो leaving बोलेंगे ना ही no living बोलेंगे बिल्कुल सही है क्यों कि देखे वो character जो है test tube यानि वो chemical reaction जो हमने test tube के अंदर करवाई है test tube के glass के अंदर वो naturally नहीं हो रही है राइट बट वो cell के अंदर इसलिए वो condition जो laboratory के अंदर टेस्ट यूब के अंदर जो हमने chemical reaction परफॉर्म करवाई उस condition को हम ना तो leaving में काउंट कर सकते ना ही no living में काउंट कर सकते clear आपको बात? तो NC80 में यहां पर यह mention है ठीक है तो इसको हम exception में काउंट नहीं करेंगे बिल्कुल भी नहीं काउंट करेंगे but at the same time जब आप इस line को आगे पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा कि metabolic reaction को in vitro metabolic reaction को बोला है कि यह living things है यह living things नहीं है बट living reaction है yes अब देखो यह line जो है इससे थोड़ी सी अलग है different है यहां आप ने भी नहीं नहीं है नहीं लिविंग वोले है और लास्ट में आते, फिर उसको लिविंग रिएक्शन बोले है confusion create करें तो समूझ जी इस साथ को यह क्या कहना चाहरे है यह बोले है है आपको कि देखो टेस्ट चूब के अंदर 是什麼 है, लिएक्षिन है नेचुरलों वह नहीं हो है बड़सले सेल यही रिएकषिन यही रिएक्षिन क्या है इस वजय से इन यही रिएक्षिन हो है लिएक्षिन को हम लिएक्षिन क्यों यही हो सकते है Auto 7, Blood System & 2, जलते रिएक्ष्ण कम यही से नहीं है और at the same time इस condition को हम ना तो living में काउंट करेंगे ना ही no living में काउंट करेंगे इस वज़े से इसको exception में नहीं लेते हैं Metabolism जो है that is defining feature चलिए अभी next consciousness देखें consciousness जो है कोई भी external stimuli के लिए response हो करना उसको हमने consciousness बोला यहीं पे एक वर आता है self-consciousness जो की केवल humans में present होती है आप लोग ध्यान रखेंगे हम ही केवल self-consciousness को show कर सकते है कैसे अगर मैं अभी आपकी insult कर दू और मैं आपको बोलू कि आप इतने लापरवाँ इंसान है आप डॉक्टर बन ही नहीं सकते हैं आप उसको अपने ego ले लेंगे और ego लेने के बादे हो सकता है मुझे दो चाहिए गालिया दे या फिर हो सकता है बढ़ाई में लग जाएं तो यह क्या है self-consciousness है अगर मैं कोई कुट्टा आ रहा और मैं उसको क्या गरू टंडे से मारू तो थोड़ी दिर बाद में वो फीर आ जाएगा उसके ego बे हड नहीं होता है तो वो self-consciousness नहीं है उसके अंदर लेकिन अगर मैं आप दोनों को ही टंडे से मारती हूँ तो आप भी जोर से चिलाएंगे और हो सकता है कुट्टे को मारू तो वो भी जोर से चिलाएगा तो वो क्या है? Consciousness नहीं है आपको दर्द हुआ तो आपने चिलाया कुट्टे को भी दर्द हुआ तो वो चिलाया लेकिन जो मैंने आपको बोल के जो आपका ego हड़ किया है तो एसी कंडिशन के अंदर उसका ego हड़ नहीं हो रहा है तो वो self-conscious नहीं है हम self-conscious होते हैं ठीक है? इस चीज को अब धियान दखेंगे Consciousness के लिए कोई भी exception नहीं है बट यहाँ पे NCRT में clear cut mention है कोमा पेशेंट्स के बारे में कोमा पेशेंट्स जो होते हैं एक्चुल में इनको हम क्यों काउंट नहीं करते हैं exception में reason यह है क्योंकि इनके अंदर still metabolic reaction तो हो ही रही है और इसी के साथ में हम यह बोल रहे हैं कि यह cellular organization में इनमें मिलता है सभी cell से ही मिलकर बने है ठीक है इस वज़े से यह condition दो इसमें है but at the same time इनका brain जो है वो काम नहीं करता इसके वज़े से consciousness इसके अंदर नहीं है तो ना तो हमने इसको non living में count किया ना ही हमने इसको living में count किया that is accidental situation जिसको हम count नहीं करेंगे exception के अंदर clear तो यह यहां पर इसके लिए भी कोई exception नहीं है defining feature है consciousness चलिए आगे बढ़ते है फिर आजाते है cellular organization से related देखिए cellular organization से related लिखा गया है आपकी NCIT के अंदर एक्लाइन लिखी है जिसमें बोला है कि tissues जो है वो जो है यह tissue का होना यह character cell का नहीं है बट cell जो है वो tissues का part होती है simple सी बात है देखिए cell जब आपस में interaction करती है तब क्या बनते है टीशू बनते है लेकिन अगर आप tissue को grind कर दो और उसके बाद में जो अलग-अलग cells हमें मिलेंगी तो क्या हम बोलेंगे कि इन cells के अंदर तो क्या है तो क्या है तो क्या है तो यह बनते है तो यह हम क्या बोलते है यह cell के interaction टीशू के interaction की वजह से डेवलप होने वाली हाई रेरिकी है जो धीरी-धीरे complexity की तरफ जाती है क्लियर हूँ आपको लेकिन basic fundamental situation में अगर हम देखे तो हम यह बोलते है कि हम सभी cell से ही बने है इसलिए cellular organization का होना जरूरी है leaving organism के अंदर चाहे वो unicellular हो चाहे वो multicellular organism हो तो यहाँ पे आपको यही clear cut बताया गया है उसके बाद में second line में आपको वही चीज बोलिए कि अगर cell organelles की बार करें तो cell organelles जो है वो actual में different molecules से मिलके बनते है cell membrane बनी है protein and fat से मिलके बनी है अब यह protein and fat लिपिड यह मिलकर क्या बनाते है cell membrane बनाते है और जितने भी organelles है वो भी क्या है इन molecules के interaction की बनते है ठीक है तो हम यह बोल सकते है अगर हम definition देना चाहें तो हम definition क्या देंगे हम definition यह दे सकते है कि हम जो है living organism जो है वो एक unique complex organization है इन molecules का जिसके interaction का result होता है यह different activities जिसके अंदर सारी activities आजाती है reproduction, locomotion, उसके अंदर फिर हम consciousness, metabolism जितनी भी activities है वो सभी उसके अंदर include होती है तो हम सभी इनी molecules के इन्टरेक्शन के result की वजए से activities शो करते है तो हम क्या बोने cellular organization का होना बहुत जरूरी है that is defining feature for the living organism यही explanation आपको यह दी गई है और आपको NCRT में confusion create कर देंगे चलिए फिर definition आपको वही interaction के बारे में दिया गया है कि living organism जो है वो self-replicating है बिलकुल कोई भी एक single cell है Amoeba cell है तो वो क्या कर सकती है cell division के थूँ अपनी quantity number increase कर सकती है evolving है जैसे-जैसे क्या होता है cell division होता है या फिर हम भी बोल सकते है sexual reproduction के time पे जब gametes बनते है उस time पे जब हम यह बोलते है meiosis होता है उस time पे कई बार ऐसा आता genetic material के अंदर changes आते है and some time environmental condition की वज़े से genetic material में जो changes आते है उसकी वज़े से नए character develop होते है evolution होता है तो yes evolution होता है self-regulating interactive system है बिलकुल self-regulating है हमारी body के अंदर बहुत सारी activities ऐसी है जो अपने आप से control होती है और एक cell जो है वो भी क्या है self-regulating unity तो है cell के अंदर अगर glucose का breakdown हो रहा है या फिर glucose का formation हो रहा है या फिर DNA का replication हो रहा है उससे अगर protein बन रही है तो वो सारा का सारा regulation जो है वो अपने आप से खुद करना है हम नहीं बोलते हमारी हर cell को चलिए DNA को replicate करिए चलिए प्रोटीन बना लीजिए चलिए यह अभी जो है इस तरह का होर्मोन जो है वो release करिए हम नहीं बोलते है या भी बाहर से कोई भी जो हम बोलते है पावर इस को control नहीं करिए self-regulating interactive system है हमारी बोडी का चाहे वो unicellular हो या फिर multicellular हो चलिए तो हम response भी शो करते है external stimuli के प्रती बिल्कुल तो यही definition आपके living की आपके NCIT में clear cut mention है चलिए उसी के साथ में एक और mention है आप लोगों के आपको ध्यान अखना है present, past and future जितने भी living organism है वो same genetic material द्वारा एक दूसरे से जुड़े रहते है सब में same genetic material होता है बट अलग अलग degree का होता है क्योंकि हम सब के अंदर DNA, RNA सब में है सब में DNA है, सब में RNA है सब में DNA है, सब में RNA है और सब के अंदर वही 5 जो है हमें देखने को मिलेंगे nitrogen base, adenine, thymine, guanine, cytosine, uracil यही 5 हमारे अंदर मिलेंगे हमारे अंदर nitrogen base, जिनकी sequence हो सकता है में भी अलग-लग amino acid की sequence अलग-लग बना सकते है adenine, thymine, ur guanine, cytosine सब का ratio हो सकता है, सब में अलग-लग हो लेकिन basically यही nitrogen base मिलेंगे कोई 6, 7, 8, अलग से और nitrogen base वो नहीं आएंगे तो हम यह बोल रहे है genetic material सब का similar है बट different degree का है अलग-लग तरीके का हो सकता है अलग-लग तरीके से मतलब इनकी sequencing से है छीक है, अलग तरह के nitrogen base से नहीं है इनकी percentage से है इनकी quantity से हो सकता है इनका ratio अलग-लग हो सकता है चलिए, यह आपके NCIT में clear cut mention है जो आप लोग ध्यान नहीं देते है तो यहाँ पे खतम हो जाता है what is living हमारा topic और अब ही आपके mind में clear picture बन गई होगी चलिए, now next topic, diversity in living world देखे, diversity, सबसे पहली बात इसको कहते है diversity आप देखे, अगर किसी भी एक particular area के अंदर अगर आप जाएं, जिस पी area में आप रह रह रहे हैं अब अपनी colony में ही देखे, आपको कही तरह की variety मिलेगी organism में कैसे, same area, same colony में अगर आप जाएं आप जाएं आप विंडो से जहांके देखे आपको कही तरह के आप प्लांट्स नजर आएंगे हो सकते हैं में आपकी balcony में यह लग लगते हैं आप अपने घर में जहांकेंगे तो आपको दिखाएं देएंगे human beings, थोड़ी देर में अगर आप खाना खा रहे हैं या फिर खिड़की कुलिये window ओपन रह जाती है तो कई मक्हियां भी उनके उपर क्या होती है बिन बिनाने लगती है कभी-कभी कभी-कभी क्या होता है रात को सोते हैं आपको मच्छर भी काट रहे होता है लकडी के साइड से अगर आप कभी देखेंगे कहीं पर गीला सीलन रहे हैं तो महां से खत्मल वगर निकलते वे भी आपको नजर आ जाएंगे कहीं दीवारों पर आपको दीमग भी नजर आ जाएगी तो एक particular area में ही आपको कई तरह के आपको देखने को मिलते है organism तो इसी को हम क्या बोलते है diversity बोलते है एक particular area में different different species की presence जो है इसको diversity बोला जाता है वो plant species हो सकती है animal species हो सकती है clear चलिए इसी के साथ में आप लोगों को एक लाइन एक लाइन एक लाइन एक क्लियर के मैंशन पूछा गया है यापको द्यान दखना है आपको range पूछी जाती आप इस range को द्यान दखेंगे कि कितने number में species जो है अब तक known है और उसको describe कर दिया ग कई बार सब लोग plants और animals को लेकर भी अलग लग data याद रखते है पर कभी पूछा नहीं गया है नहीं anxiety में mention है तो हम क्यों जाए उस side में राइट चलिए फिर आज आते हैं ये describe and known ये बाशब्द क्यों आए ठीक है तो यही से science की एक नई ब्रांच आती है जिसका नाम है taxonomy taxonomy जो है ये शब्द जो है आया है taxon से अभी taxon तक हम जाएं लेकिन सबसे पहले हम taxonomy को ही समझते है कि taxonomy है क्या actual में अगर आप किसी भी नई चीज को देखेंगे तो सबसे पहले उसको क्या गरेंगे identify करना चाहेंगे कि आखिर ये है क्या और identify आप कब कर पाएंगे उसको जब आप उसके character बोल पाएंगे for the example मैंने ये pen लिया है मैं इसको pen तब तक नहीं बोल पाऊंगी जब तक मैं इसको identify नहीं कर पाऊंगी और identify तब कर पाऊंगी जब मुझे इसके character मालूम होगी कि हाम इसमें निप present है इसमें बाहर का cover present है इसको मैं लिखने में यूज में ले सकती हूँ जब मेरे को इसका characterisation हुआ तो मैंने इसको identify कर लिया and then मैंने इसका नाम रखा क्या pen तो ये क्या है ये एक process है इस process को ही हम पढ़ते हैं किसके अंदर taxonomy के अंदर तो taxonomy हम किसे बोल रहे हैं तो taxonomy is a study of classification, identification, nomenclature and characterization इसी को बोला जाता है taxonomy जब भी नाम आता है तो taxonomy वर्ड हमाल दिमाग में गूम जाता है चलिए अभी इनी शब्दों को समझते है classification का मतलब क्या हुआ? classification का मतलब ये हुआ कि इनको different different category के अंदर divide करना चीक है? divide का मतलब कैसे हुआ? जैसे कि for the example कि आपके पास में books है, biology की है, physics की है and chemistry की है अभी आपके पास में उनसे related MCQs की books भी है, उनके notes भी है तो आप क्या करोगे? उनको तीन section में divide कर दोगे biology का section जिसमें उनकी तीनों ही चीज़े है books भी है, notes भी है, MCQs की books भी है physics का एक अलग section, chemistry का एक अलग section आपने क्या किया? यह उनको अलग अलग category के अंदर divide करके उनको आपने एक जगह पर place कर दिया, रख दिया है तो इसको क्या बोला है? classification बोला है subject के according, तो classification करना यानि जितने भी diversity के हम जिसमें बोल रहे हैं living organism है, उनको different different groups के अंदर divide करना, categorize करना, अलगलग category में रखना उसको हम classification बोल पे है, ठीक है? second चीज आ जाती है, identification identification का मतलब तो वही है अगर हम उसको उसके character को देखते हैं उसको पहचान पाना उसको हम उसका identification बोलेंगे चले, nomenclature का मतलब हुआ उसको कोई ना कोई नाम देना ताकि हम उसको समझ पाए और अगली बार उसी नाम से उसको बुला पाए and characterization characterization का मतलब यह हुआ morphologically, cytologically और फिर हम यह बोल से anatomically कई तरीके से आजकल क्या किया जाता है characters जो है, वो list जो है उसकी बनाई जाती है, characters की list पहले सबसे पहले starting में जो है, केवल morphologically characters को ही लिया जाता है, बाहर से उनके क्या-क्या characters होते है, उसी को देखा जाता था तो characterization का मतलब क्या हुआ cytologically, anatomically morphologically, उसकी पूरी study करना and then उनकी characters की list बनाना, characterization करना ठीक है, उसको हम characterization बोलेंगे but taxonomy से जो question पूछा जाता है वो यह पूछा जाता है कि taxonomy के अंदर इसके, हम यह बोलते है, continue steps क्या है, तो वो भी अपके NCIT में mention है, सबसे पहले हम किसी भी organism का क्या करते है, characterization करते है जब characterization हो जाएगा तब उसका क्या हो जाएगा, identification कैलाएगा और identification होने के बाद हम उसको classification करेंगे and then उसका normal culture करेंगे इसके लिए एक simple सा funda है, आपके घर में कोई बच्चा बेबी अभी हुआ है आप उसको देखेंगे और उसके morphologically character से क्या करेंगे, characterization कि आपने morphologically character आपने देखा, तो आपने identify किया कि ये man, baby girl है या फिर baby boy है जब आपको पता चला कि हाँ, ये baby girl है या baby boy है, तो उसके according आपने क्या क्या, आपका एक classification हो गया, और आपने उससी तरीके के नामों के list देखी, और उसका क्या क्या, nomenclature किया उसका नामकरन किया, ठीक है, तो वही simple चीज जो है, वही simple steps जो है, वो taxonomy के अंदर भी क्या किया जाते है, फोलो किये जाते है चलिए, taxonomy के अंदर जब बात करेंगे, तो यहां पर बात हम binomial nomenclature के करेंगे वो बहुत ही important है, कार्डस लीनियस ने हमें दिया है, उसको discuss करने से पहले, यह nomenclature किसके थू किये जाते है, तो जितने भी organism है, चाहिए, वो plant species है, चाहिए, वो animal species है, उन सब का nomenclature ICBN and ICZN करते है ICBN किसका करते है, botanical nomenclature, यानि कि only plants के लिए, चलिए, यह plants के लिए करेंगे, ZN जो है, यह करेंगे animal के लिए, ठीक है, तो आप से पूछा जाता है, इनकी full form B, International Code of Botanical Nomenclature ICZN, International Code of Zoological Nomenclature, यह दो ही शब्द आपकी NCIT में में मेंचन है, आप लोग virus के लिए, bacteria के लिए, बाकि सारे जने, वो क्या है, वो भी याद कर लेते हैं, जिनका कोई मतलब नहीं है, तो सरफ यह दो ही शब्द, आपने दिमार में ध्यान रखिए, इनी के बारे में सीधा कोशन पूछा जाता है, क्या यह बार पूछ लेते हैं, कि plant के लिए कौन नomenclature करता है, तेना आपका अंसार होगा ICBN, और कभी पूछ लेते हैं, ICBN या फिर ICZN क्या, फुल फॉर्म क्या है, तो आपको इसकी फुल फॉर्म याद होनी चाहिए, चले, clear cut, now, binomial nomenclature, main and important topic, बहुत ही ज़्यादा important है यह, binomial nomenclature की बात आती है, carless lenius हमारे दिमाग में आते हैं, क्योंकि carless lenius नहीं हमें यह पददी दी है, binomial nomenclature की, mangifera indica, इससे related question आपके लास्ट के पूछा गया था, आपके दिमाग में अगर हो 2019 में, और देखिए, binomial nomenclature कैसे किया जाता है, for the example, यहाँ पे mangifera indica को हम लेके चल रहे हैं, कि जो भी organism है, यहाँ पे हमने plant species ली है, आप अनिमल species का example भी ले सकते हैं, तो देखिए, mangifera indica, यहाँ पे हमें mango के लिए एक नाम दिया गया है, यह उसका botanical name है, अब यह नाम कैसे दिया गया, आप देखेंगे, binomial nomenclature, by word आपके, इसका मतलब क्या हुआ, एक नाम में दो क्या होंगे, वर्ड्स होंगे, ठीक है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी हमारे पास में क्या है, दो वर्ड है, एक है mangifera, दूसरा है indica, फर्स्ट जो है, वो हमेशा किसके लिए स्ट्रेंड करता है, फॉर्द जीनस, जैसे हमारा नाम है, मेरा नाम है पूजा व्यास, लेकिन यहाँ पे उल्टा लिखा जाता है, व्यास पूजा, यानि की कास्ट जो होती न, वो शो हो रही है यहाँ पे, ठीक है, तो जीनस जो है, वो शो करता है, मेंजी फेर, मेंजी फेरा जो है, तीसरी चीज़ आप ध्यान रखो हमेशा यह जो वर्ड्स है यह इतलिक में लिखे जाते हैं याले देखिए तिर्चे लिखे गए है यह तिर्चे है लेकिन जब हम इसको लिखेंगे अगर मैं इसको लिखती हूँ तो मैंजी, फेरा, इंडिका तो ऐसे कंडिशन के अंदर मैं इसको अंडरलाइड कर दोंगे तो हैंड रिटन जबी भी होंगे तो अंडरलाइड होंगे अगर प्रिंटेड है तो इटलिक्स में होंगे यह कौन सी लेंग्विस में लिखे जाते हैं तो याद रखिए यह लिखे लिए जाते हैं ठीक है तो यह चीज़ आपको ध्यान दखनी है इसी के साथ में जिस भी साइंटिस्ट ने यह नेम दिये हैं उसका नाम भी अब्रिवेट करके इसके आगे लिख दिया जाता है जैसे कि यह लिनियस ने दिया है तो लिख मैं इसके आगे मैंशन कर द चीक है तो यह आपको ध्यान दखना है अगर कोई एक स्पिशिस के लिए दो साइंटिस्ट नेम देते हैं तो हमेशा जिसने सबसे पहले दिया है उसी को इंपोर्टेंस मिलती है सेकिंड नेम जो होता है उसको हम क्या बोलते है वो हम उसको सिनोनिम में यूज कर लेते हैं क लिए कि हमेशा फर्स्ट नेम जो होता है उसी को इंपोर्टेंस मिलती है तो क्लियर रखेंगे बाते बाते अभी देखेंगे वही सारी चीज़े हैं आपके NCRT के अंदर क्लियर कट मेंचन है और इसको हमने चार्ट फोर्म के अंदर आपको मोस्ट वांडेट बूक के को जितने भी इंपोर्टेंट पॉंट्स है उनको क्लियर कट पहचानने में प्रॉब्लम ना हो तो वही सारी चीज़े इसके अंदर भी लिखिए आप लोग इसको देख सकते हैं किसके अंदर आपकी बुक के अंदर चलिए अब इसके बाद में आ जाते हैं एक और साइंस की जिसका नाम है सिस्टेमेटिक्स सिस्टेमेटिक्स वर्ड यह भी यूस किया गया था कार्डस लिंगेस ने इसको सिस्टेमा नेचुरी के अंदर जो है बुक के अंदर यूस किया था सिस्टेमेटिक्स के अंदर क्या होता है सिस्टेमेटिक्स में जो इंपोर्ट के अंदर category के अंदर रखा गया है, तो याद रखिए systematics क्या है, ये भी वही है organism and जितने भी organism है या जितने भी species है उनकी diversity की study but उनकी evolutionary relationship को साथ में लेते हुए clear, उसको हमने क्या बोला है systematics word बोला है, systematic word किस से आता है, systema से आता है ये चीज आपको ध्यान रखनी है ठीक है, दो ही चीज़े पूछी जाते है, taxonomy किस से आता है, taxon से, systematics किस से आता है systema से, ठीक है Latin word है ये ये भी important है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे कई बार पूछ लिया जाता है चलिए, उसके बाद में आ जाता है कि हम taxonomy चुकी हमाले लिए बहुत important है taxonomy के बारे में हम study कर रहे है तो actual में taxonomy में word जो use हुआ है, taxa, taxory, क्या है इसको हम लोग समझते है, ठीक है अभी तेखे, मैं कुछ नाम लेती हूँ जो आपके NCRT में mention है यह वही से मैंने line उठाई है क्योंकि आप लोग पढ़ते ही नहीं है कही बार चलिए, वही पर लिखा गया dog, cat, mammals, wheat, rice, plant, animals यह सारे जैसे शब्द मैंने लिए तो आपके दिमाह में picture create हुई की नहीं हुई हो गई न? कि animal के बारे बात कर रही हूँ तो आपको सारे animal एक साथ दिखने लगे होगी imagine कर सकते हो cat के बारे में बोला तो cat आपको दिखने लगी होगी बिल्कुल, right? तो यह imagine कर सकते हो तो यह सभी क्या है? यह सभी categories ही तो है एक जैसे दिखने वाली है ना, वो बिल्लियां जो है सब, वो सब क्या है, cat एक जैसे features होते है, cat के जितनी भी cats है, चाहे वो आपके घर की हो या पडोसी ने पाल के रखी हो, तो वो cat भी अगर आप देख लो तो cat है क्या हो गई, category हो गई वो features आप दिमाग में ले क्या ये cat के अंदर क्या present होते है, ठीक है वैसे ये dog, dog भी चाहे वो आपके घर में पल रहा हो, वो खुता हो चाहे किसी और ने किसी और breed का कुता पाल रखा हो, वो हो, ये सभी क्या इन सब की एक category है, है ना, dog जिसको हम बोल रहे है, तो dog क्या है एक category है, animal भी क्या एक category है, animal भी एक group है जिसके अंदर भी क्या है, almost same behavior वाले, same काम करने वाले है ना, उसके अंदर same characteristics वाले जो है, organism आते है animal शब्द आते ही, elephant, deer cat, dog, ये सब आपके दिमाग में imagine हो जाते होंगे, तो animal भी क्या है एक category ही है, human नाम लेते ही, हम सब आपको दिखने लगते है ठीक है, ये भी क्या एक category है अगर मैं इसकी जगे, अगर मैं animal बोलते हूँ तो उस animal में मैं भी include होती हो, तो आपको मैं भी प्लांट बोलते ही, मैं नजर नहीं आऊँगी imagine नहीं कर पाऊगे मुझे, लेकिन प्लांट बोलते ही आपके पास में, जो कोई people का पेड़ होगा नीम का पेड़ होगा, तो वो आपको दिमाग में आएगा तो ये सभी क्या है, नीम भी अपने आप में क्या है, एक कैटेगरी है और प्लांट शब्द, ये भी क्या है, अपने आप में एक कैटेगरी है, तो ये जितनी भी कैटेगरीज है, इन सभी कैटेगरीज के लिए, जो scientific word यूज वाता है उसको हम क्या बोलते हैं TEXA बोलते हैं चीक है, क्लियर हुआ, ये है TEXA, इन सभी कैटेगरीज जो है, अलग लगते हैं कि इनको scientifically हम बोलते हैं TEXA, अब ही देखिए ये कैटेगरीज जितनी भी हैं, ये सभी है तो कैटेगरीज अब इसी के लिए एक एक ग्जामबल देखो लेकिन बोलने के ये सीट निकल बोलने के लिए दिमाग में डिमाग में ये घा रखिए तो आप चीज देखो कि क्या जब आप अप अनिमल्स शब्द बोलते हो तो आपके दिमार में मैमल्स और डॉग भी आते हैं मैमल्स बोलते हो तो मैमल्स के अंदर सभी तरह है के मैमल्स चाहिए वो human हो, dog हो, cat हो, वो सब भी आते हैं, imagine में पर dog बोलते हैं, only dog ही आपके दिमार में आएंगे ठीक है, वो different different breed के हो सकते हैं तो ये सभी क्या है, है तो categories, ये सभी क्या है, है तो taxa लेकिन different different level के हैं, यानि कि animals में एक जैसे character वाले कई सारे taxa आ सकते हैं मैमल्स के अंदर भी एक जैसे दिखने वाले कई सारे taxa आ सकते हैं, dog, cat ये सभी अलग अलग तरह के taxa है, यानि कि ये सभी taxa हैं, लेकिन अलग अलग ranking के हैं, अलग अलग degree के हैं, ठीक है, अभी clear हुआ, तो ये शब्द आपके NCIT में clear cut mention है, different level का hierarchy ही नहीं समझते हैं हम लोग, और taxonomic category से पहले taxonomic hierarchy ही हमाले धिमाग में होना चाहिए, taxonomic hierarchy कि क्या बो रहे हैं, ये ये जितने भी taxa हैं, ये जितने भी categories हैं, इनको systematically arrange करना, अपने अपनी, हम ये बोल सकते हैं, similarities के according, ठीक है, ये अलग लग level पे क्या होते हैं, अरेंज किये जाते हैं, और आपको मालूम है, taxonomy के अंदर, इन categories का जो arrangement होता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, hierarchy की बोलते हैं, टेक्सोनों में कितनी categories हैं, कार्डस ने इंडियास ने हमें दी है, seven obligate categories हैं, कौन-कौन सी है, species है, genus है, family है, order है, then क्या है, class है, ठीक है, तो species, genus, family, order, class और इसके higher-most category आ जाएगे, यह हम लोगों ने लिखा है, कैसे, characters जो होते हैं, उनकी decreasing तरीके से, species में वो सभी organism आते हैं, जिसमें सबसे जादा similarities हमें देखने को मिलती है, maximum similarities जो है, वो species के अंदर present organism शो करते हैं, ठीक है, फिर हम यह वो ने genus, genus के अंदर closely related species आती है, जैसे कि for the example, अगर हम लोग ले लेते हैं, अगर हम लोग ने example के तौर पर हम चलते हैं, solenum हमने लिया, तो solenum के अंदर क्या है, solenum tuberosum भी आती है, solenum melongina भी आती है, right, तो हमने क्या है, एक ही genus के अंदर कई सारी तरीके क्या आगे, species आ गए, तो closely related, families जो है, closely related families जो है, उसके group को हम क्या बोलते है, order, closely related orders के group को हम क्या बोलते है, class और class के closely related, जितनी भी classes है, उनके group को हम बोलते है, phylum, जबकि यहाँ पर अगर आप धिहान रखेंगे, कि botanist जो होते हैं, वो क्या करते है, यहाँ पर division शब्द यूज़ करते है, division, ठीक है, phylum यहाँ पर division दोनों वर्ड यहाँ पर यूज़ होते है, तो बस ध्यान आपको रखना है, botanist जो होते हैं, division यूज़ करते है, for the plant, and phylum वर्ड यूज़ होता है, for the animal, ठीक है, and then closely related, जितने भी phylums है, वो सभी आजाते हैं, किस के अंदर, kingdom के अंदर आजाते हैं, ठीक है, तो यह क्या है, यह taxa ही है, यह सब भी क्या है, categories ही है, seven obligate categories है, but इन categories को हमने क्या क्या है, अबने इनको एक systematically तरीके से arrange किया है, लेकिन कैसे character के similar character के decreasing way में हमने उसको mention किया है, याने kingdom में सबसे जादा organism आते हैं, उससे कम phylum में, उससे कम class के अंदर, उससे कम order के अंदर, उसके कम family, then genus, then species, ठीक है, तो जैसे जैसे आप hierarchy के अंदर क्या होते जाओगे, नीचे आते जाओगे, number of organism जो है, वो कम होगा, जबकि number of similar character बढ़ते जाएंगे, ठीक है, kingdom जो है, उसको हम क्या बोल रहे हैं, यह है, higher category, जबकि species जो है, उसको हम क्या बोलते हैं, smallest category, ऐसे ही question पूछे जाते हैं, इन में से, तो आपको पता होने जी, seven obligate categories कौन सी है, higher most कौन सी है, smallest कौन सी है, and यह किस तरह से arrange है, इसको हम decreasing and increasing दोनों तरीके से पढ़ सकते है, species kingdom की बढ़ती जा रही है, ठीक है, kingdom से लेकर अगर आप जाओगे species की तरह, तो यह क्या हो गया, descending order हो गया, लेकिन इस condition के अंदर होगा, क्या number of species बढ़ेगी, बट number of character जो है, similar character जो है, sorry number of species कम होगी, जबकि number of similar character जो है, वो क्या होते जाएंगे, कम होते जाएंगे, clear, चलिए, अब आगे बढ़ते हैं, अब यह कुछ एक्जामपल है, आपके NCIT के बुक के अंदर mention है, यह table जो है, आपको याद होनी चीए, learn होनी चीए, question पूछ लेते हैं, जैसे कि यह question जो है, वो पूछा जा चुका है, ठीक है, तो आपसे यह पूछ लिएते हैं, किस तरीके से कि हाँ आपको बता तो सकते हैं, यह एक क्लास के उसक्माइसका के लिए क्लास के लिए मग्लिक चाह है, पूछ के अब इस इन उसका ब Molt बू कर दो सकते हैं, चलिए, पूछ ट्रे डास की इर आजाते हैं, ठीक्सा ट्रे अचनमिक यानि कि identification करने में, characterization करने के अंदर, nomenclature के अंदर, classification के अंदर, यह हमें help करते हैं, उन सब भी साधन को ही हम क्या बोलते हैं, taxonomical aids बोलते हैं, ठीक है, clear हुआ, सबसे पहले definition, now next, हर्बेरियम क्या है, सीधा, सबस्ट, याद रखें, हर्बेरियम बढ़ आते ही, दिमाग में आ जाना चाहिए, plant के बारे में, इसमें हम plant specimens की study होती है, लेकिन कैसे होते हैं, हम कैसे तयार करते हैं, हर्बेरियम को, हर्बेरियम के अंदर, dry plants को रखे जाते हैं, उसको हम पहले क और किसने उसको collect किया यह ओल जितनी भी सारी जानकारी इस पेपर हमें मिल जाती है हर्भेरियम शीट का साइज जो है वो आपको ध्यान अकना है 29 x 41.5 cm और इंचिस में अगर पूछे तो 16.5 x 11.5 inches अपको यह शीट ध्यान अकना है और इसमें क्या चाता है इसमें राय प्लांट के जोते है उसी को हम क्या करते है प्रैस करके उसको हम आगे future हमारी studies के लिए collect करते हैं Botanical Gardens क्या है यह लीवीग प्लांट जो होते है उनका यह क्या है वैसा ही environment उनको provide करते है बट वो X-C2 conservation के लाएगा तो X-C2 conservation है plants का और ये भी जो है study की जाती है इसके थ्रू भी taxonomy की study की जाती है important question royal botanical garden कहां है? Q England largest herbarium जो है यहाँ पर present है Indian botanical garden चीक है ये है largest herbarium in India important है ये पूछा जाता है और National Botanical Research Institute Lucknow India इसके बारे में भी पूछा जाता है जो NCAT में मैंचन है इसी को आपको ध्यान रखना है museum के अंदर plant और अनिमल दोनों ही दोनों के ही specimens रखे जाते हैं याद रखे हैं यहाँ पर dead specimens है living specimen नहीं है potanical garden में living specimens है ठीक है पर plant के ओंडे यहाँ पर plant और अनिमल दोनों के ही है यहाँ पर इनको preserve किया जाता है किसमें preserve किया जाता है formalin के अंदर preserve किया जाता है question पूछ रहते हैं कई बार चले इंसेक्ट्स जो है उनको भी यहाँ पर रखा जाता है सभी animals बोल दिया है तो सभी आएंगे इसमें फिर insects में आएंगे तो उनको कैसे रखते हैं महीं collect करते हैं उनके लिए अलग से separate insect box होता है जिसमें उसको क्या करते हैं पहले तो उनको मारेंगे kill करेंगे then उनको pin करेंगे और उनको collect करके उस box में रख देंगे आप उसको study कर सकते हो जितनी भी birds है उनकी bones वगरे भी रखी जाती है skeleton जो होता है हमारा human का skeleton भी होता है museum के अंदर हम यह बोल सकते है dead plant and animal specimens को रखे जाता है jar के अंदर formalin solution के अंदर dry condition में stuffed condition में भी रखते हैं कि शेर की खाल लिए और उसके अंदर stuff करके उसको भी वहां रख दिया जाता है तो museum में यह सभी तरीके से preserve किये जाते है specimens को आप वहां उनको देखके उनका identification कर सकते हो characterization कर सकते हो classification भी कर सकते हो normal culture भी वहां लिखा होता है आप उसका normal culture भी वहां पर देख सकते हो पढ़ सकते हो clear तो यह हुआ museum geological park की बात करेंगे तो geological park वही same condition है botanical garden की तरह है बट यहां पर exit to conservation होता है किसका animals का होता है animal के वही पिंजरे बने होते हैं अलग-अलग आप किसी भी इचिडियागर में गया होंगे geological park में गया होंगे उसके बाद में आ जाते हैं कुछ और taxonomical aid के बारे में जैसे की की किसको हम बोलते हैं तो देखे की जो होता है actual में यह character की list होती है जिसमें दोनों ही तरह के character होते है similar and dissimilar हम यह बोल सकते है most suitable जितने भी character हो सकते है उनकी list बनाई जाती है जैसे की for the example height के बारे में बात करें तो height क्या हो सकती है या तो बहुत long हो सकती है या फिर हम हो सकती है dwarf हो सकती है leaf के बारे में बात करें तो leaf कैसी हो सकती है simple leaf हो सकती है compound leaf हो सकती है plant के अंदर अगर हम देखें अगर हम और detail में जाए तो root कैसी हो सकती है, plants के अंदर, tap root हो सकती है, adventitious root हो सकती है, fibrous root हो सकती है, तो यह क्या है, ज़रूरी नहीं है, तीनो एक ही plant में present हो, तो यहाँ पर क्या होगी, हमने list बना ली है, कि most suitable, जितने भी characters हो सकती है, उनकी list बन जाएगी, contrast characters की list बन जाती है, similar character भी होता है, dissimilar character भी होता है, बट जो specimen हमने लिया है, उसमें कौन सा character है, तो हम क्या करते हैं, उस list में से, उस character पे क्या करते जाते हैं, tick करते जाते हैं, कि हाँ बढ़ी, tap root present है, yes, simple leaf है, yes, तो हम क्या करते हैं, उस पे टिक मार्क करते रहते हैं, तो इससे क्या हो जाती है, एक नई लिस्ट तयार हो जाती है, और वो list actual में क्या होती है, वो character की list होती है, उस particular specimen की, जिसका हमने identification अभी किया है, ठीक है, तो key क्या होती है, key जो है, वो actual में plant and animals, दोनों के लिए है, similar and dissim characters की list होती है अब देखो इसके अंदर जो contrast character हम लोग लेते हैं उस pair को हम क्या बोलते है complete बोलते हैं और particular एक character को हम क्या बोलते है lead भी बोल सकते हैं जैसे कि long height जो है वो long है then वो क्या है lead और height के लिए दोनो contrast character long and dwarf दोनों को आपस में क्या बोलेंगे cup drink बोलेंगे ठीक है तो ये जो है key जो है वो characterization करने में हमें help करती है उसमें वही चीज़े एक को character को हम accept करेंगे दूसरे को हम reject करेंगे चलिए Flora Manual Monograph ये बहुत ही ज़ादा confusion create करने वाली books हैं, taxonomical books हैं जो बहुत ज़ादा confusion create कर देती है इसको हम समझ लेते हैं ठीक है देखे Flora Actual में किसको हम बोल रहे हैं और मैं इनको एक साथ ही आपको बताती हूं For the example एक plant है जिसको आपको क्या करना है जिस area में आप रह रह रहे हैं वहाँ पे आप उसको उसको discover करना है अभी आपको उस plant के characteristics मालूम है बट आप उसको कैसे समझोगे कैसे उसको डून निकालोगे तो आप क्या करोगे जहां पे भी आपका हम ये बोलते हैं कि जहां पे भी हमारे research institute आप वहाँ जाओगे उस area के वहाँ जाके आप देखोगे पूछोगे तो आप एक कैटलोग उठाओगे और उस कैटलोग में alphabetically जिस भी plant के आपको study करनी है उस पर अल्फाबेटिकली order में उस particular area के जितने भी plants के name है वो सब लिखे होते है alphabetically for the example आपने उठाया कि आपको देखना है Terminalia Arjuna Arjuna का plant तो आप TP जाएंगे और आप देखेंगे Terminalia Arjuna है यहाँ पर तो आपको पता चला Yes है कहां कौन से area में present है तो वो भी आप देखेंगे और Terminalia Arjuna को फिल्ड में जाने के बाद कैसे पैचानेंगे तो उसके लिए भी एक या दो करेक्टर वहाँ लिखे होंगे तो उस alphabetically particular area में present plants के alphabetically जो arrangement है उनका list जो है जो list हमें मिल रही है उस list को हम क्या बोलते है catalog बोलते है clear? अब आप यह चलो आपने उसको कर लिया अब ही आप पहुच गए फिल्ड में उस जए गया वहाँ पे तो बहुत सारे प्लांट है अब आप उसको कैसे पहचानोंगे तो आपको चाहिए एक brief morphological हमें बोलते है description जिसको आप देख कर क्या कर सकते हो उस specimen से मिला सकते हो ब्रीफ में description होता है जिसको आप देख कर फिल्ड में जाके पहचान सकते हो आपने टर्मिनेलिया अर्जुना की आपने सारे description में अपने उस मैनुवल के अंदर आपने देखे और आपने पहचान लिया यस तो हमने क्या बोला है मैनुवल के इसको बोला है एक एरिया में present जितने भी प्लांट्स है उनके ब्रीफ description को उसके बाद में हम बोल रहे है flora flora क्या होता है उसी एरिया में present जितने भी प्लांट्स होते है उन सब का उसके अंदर क्या होता है description भी होता है flora, अब यह flora हर level पे हो सकता है, flora जो है वो district level का भी हो सकता है, flora जो है वो street level का भी हो सकता है, flora जो है हम यह बोल सकते है country level का भी हो सकता है तो flora जो है फिर वो उसका level कोई भी हो सकता है, clear, तो flora में actual account of habitat, distribution of plant दिये गए area में, given area उसको हम बोलेंगे फ्लोरा, सबसे इंपोर्टेंट फ्लोरा है, हुकर का, फ्लोरा ब्रिटिश इंडिया, NCIT में में इसलिए इंपोर्टेंट है, बज गया आपका मोनोग्राफ, तो मोनोग्राफ किसको बोलते हैं, किसी भी एक टेक्सोन को लेकर बनाई गई बुक, और वो ट डिटेल में उस बुक के अंदर आपने पढ़ा हुआ, देख लिया, जैसे for the example, solennacy, solennacy के आपने एक उठाया, आपने मोनोग्राफ और उस solennacy के अंदर जितने भी जीनस आते हैं, उस सब के बारे में उसके अंदर क्या होगा, पूरा description लिखा होगा, तो किसी भी एक टेक्सोन को लेकर, वो कोई भी हायरिक है कि किसी भी लेवल का हो सकता है, उस बुक को हम क्या बोलेंगे, मोनोग्राफ बोले तो यहीं पर आपके चैप्टल के अंदर प्रिजेंट जितनी भी confusions है, वो खटम हो जाती है, चली एफटा-फट से कुछ कुछ कोईशन्स देख लेते हैं, वो कोईशन्स क्या-क्या है, इन विच अफ़ फॉलविंग पियर ऑफ के टेगरी ग्रेटर, इस दिफिकल्टी त कॉशन्स देख टेखके लेते हैं, आपको बताना है, रिजन के अंदर रिलेशेशन्स को बताना है, थोड़ा सा दिफिकल्ट हो जाता है, जैसे की जिनस दोनों ही क्या है, जिपरेंट दिफरेंट लेवल के टेखक्षा है, विच अग्व जिन न त प्वाइलम ये जो है kingdom के बाद में next category क्या आती है division या फिर phylum वो अलग बात है कि phylum word जो हम यूज करते है अनिमल में और division word हम जो यूज करते हैं plants में हम यूज करते हैं तो अगर यहीं से अगर हम दो division के example ले ले एक plant में से और एक animal में से तो वो कही न कहीं जाकर तो क्या है similar ही है kingdom level पे तो similar ही है वो आएंगे के नहीं आएंगे कि हम यह बोल सकते हैं कि kingdom level पे जो अगर हम देखे उनको तो वो सभी के सभी जो है kingdom level पे नहीं उससे भी highermost category में यानि कि वो leaving है इस category में जाके वो एक दूसरे से क्या होते similarity show करते हैं बट उसके बाद में वो kingdom में define हो जाते है वो plant है animal and then plant में अलग start हो जाएगा and animals में अलग हो जाएगा तो यह दोनो same ही level के है बट इनको describe करना बहुत ही difficult हो जाता है यह एक level पे जाकर यह similar है species and family यह दोनों different different level के टेक्स है answer is division and phylum चलिए clear now the next select the correct written scientific name यह आपके पिछले साल का पुश्य नहीं इसलिए मैं नहीं आपे रखा है अब इनको बड़ा clear cut आपको पता चल रहा है कि कौन सा right है मैंजी फेरा इंडिका यहां पर भी लिखा है italics में है और यहां पर भी italic में है लेकिन कार्लस लीनियस दोनों ही नाम को इन्होंने क्या-क्या लिख दिया जबकि abbreviate में केवल केवल उसका surname होना चाहिए ठीक है यहां देखें मैंजी फेरा इंडिका लिड यहां पर यह क्या है complete name है capital भी है यह small है और यह italics में लिखा है और abbreviate करके scientific name भी है जबकि यह भी क्या है है तो right बट इसमें scientist का name नहीं है और इसके अंदर इंडिका जो है उसको क्या कर दिया है capital कर दिया बी आंसर जो है वह आपका क्या हो जाता है राइट हो जाता है यह last year का pushy नहीं है इसको यहां दिया है चलिए now the next which of the following statement is incorrect आपको incorrect statement बताना है in plant growth by cell division occur continuously throughout their lifespan क्या भई यह राइट है बिल्कुल राइट है हमेशा ही होता रहता है ना second पहले वो primary growth करते हैं then secondary growth करने लग जाते है non living object grow by accumulation of material on the surface बिल्कुल यह भी राइट है sand dunes जो है बाहर से इकठा होता है intrinsic growth उनमें नहीं होती इन unicellular organism growth and reproduction are the same यह भी तो राइट है क्योंकि cell division ही दोनों के अंदर शो हो रहा है growth में भी cell division ही है और reproduction जो भी cell division ही है इसके अंदर isolated metabolic reaction in vitro are living things but not living reaction wrong यह living reaction है बट living thing नहीं है याने कि यह तीनों right हुए तो हमारा answer कौन सा होगा answer है हमारा D D जो है वो हमारा answer है चले clear अभी next which is not a feature of all living organism कौन सा character जो है सभी organism का नहीं है बड़ा simple सा है ना सबको पता है metabolism सब में होता है cellular organization सब में होता है self-consciousness के वल humans में होता है and consciousness सब में होती है the right answer is C यह हमने discuss किया था चले उसके बाद में आ जाते हैं from species to kingdom the number of common character among among organism goes on अभी number of character के बारे में मैंने आपको बोला था ना question इसी बेस में पूछे जाते है यह दो चीज़े ही आपको ध्यान भो जाता रखनी होती है तो species से kingdom की तरफ जाएंगे तो number of common character जो है वो धीरे धीरे क्या होते जाते है decrease होते जाते जाते then answer आपको पता है C decreasing हमेशना decrease होते है आप clear cut answer बता सकते हैं अगर आपने दंग से पढ़ा हो select the incorrect statement regarding binomial nomenclature तो binomial nomenclature से related आपको incorrect statement बताना है biological names are generally in italics and written in Latin तो italics में होते हैं और Latin में लिखे जाते हैं generic epithet starts with the capital letter right है आपको incorrect बताना है तो यह right है both the names are separately underlined indicating their Latin origin बिल्कुल author's name is written after the scientific name is Roman type चीक है यह भी right है binomial nomenclature generally in italics and written in Latin generally क्या होते हैं यह right है यह answer author name is written after the scientific name in Roman type यह भी right है यहां पर यह written यह italics में लिखे जाते हैं बट होते हैं इसमें यह Latin में होते हैं यह wrong answer है तो यह हमारा क्या हो गया answer हो गया चलिए ठीक है clear अभी next next है each statement of the key is called मैंने आप लोगों को बता है था क्या बोलते हैं इच statement को हम इसको lead बोलते हैं क्प्लेट बोलते हैं क्प्लेट बोलते हैं टेक्सों जो है वो categories को बोलते है और categories and taxon यह category जो word है यह तो normal language में है taxon उसका scientific name clear चलिए इसके बादे information about any one taxon of plant and animal can be found in किसके अंदर रखा जाता है केवल केवल एक taxon से related रखा जाता है तो वो होता है monograph के अंदर clear चलिए उसके बाद में अभी देखिए यह इतने सारे question बड़े simple थे हम लोगों ने कर लिये पूरा living word जो है वो chapter दिमाग में होगा अब कुछ follow up question प्रीज इनका screenshot ले लीजिए और मुझे comment section के अंदर लिखिए next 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 चलिए तो यह सारे follow up question है जिनकी answer आपको देने है मेरे पूरे वीडियो को देखने के बाद में और इनकी answer मुझे comment section में लिखने है I hope पूरा chapter आपको clear हो गया होगा धीरे धीरे हम आगे ऐसे ही बढ़ेंगे biology के अंदर और सारे concept जो है वो आपके हो जाएंगे आसान आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे कर ओके बाबाई